Hello and welcome once again students. आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं ऑन द central dogma के बारे में। सो Genetics में स्टूडेंट्स एक टॉपिक है आपका central dogma. So central dogma क्या है और इसको हम क्या कहते हैं, ये क्यों इम्पोर्टेंट है, हम क्यों पढ़ते हैं, कहाँ कहाँ पे हम इसको पढ़ सकते हैं, ये सब हम आज के इस पर्टिकुलर video में देखेंगे। So please keep sticking on to this video up to the end. So students, जब हम Central Dogma की बात करते हैं, जिसको हम लोग Information Pathway भी बोलते हैं, सो ये Central Dogma या Information Pathway ये है क्या चीज़ और हम इसको कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी जगहों पर आ, इसके सिग्निफिकेंस को देखते हैं और पढ़ते हैं और समझते हैं स्टूडेंट्स। सो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि ये जो पार्ट है, जो Central Dogma है, ये आप Genetics के अंडर पढ़ेंगे। और students, not only in genetics, you will also study it in cell. जब सेल ऑर्गेनल्स के बारे में आप बात करते हैं, सो तब आप, एक मिनट, सो जब हम सेल ऑर्गेनल्स के बारे में बात करते हैं और सेल ऑर्गेनल में जो है हम न्यूक्लियस के बारे में बात करेंगे, तब हम न्यूक्लियस के फंक्शंस के बारे में जब हम बात करेंगे तब हम Central Dogma को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। साथ ही साथ स्टूडेंट्स, जब हम बात करेंगे सेल के कम्युनिकेशन के बारे में, सो तब भी हम जो हैं Central Dogma के कॉन्सेप्ट को पढ़ सकते हैं और उसको समझ सकते हैं। सो ये तीन जगह पर हमको ये जो चीज़ है Central Dogma या Information Pathway, ये हमारा एप्लीकेबल है। सो स्टूडेंट्स, हम आपको आ, आ, ले चलते हैं इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के डिटेल के बारे में।
ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स कि जो सेल है, ओके, अगर ये सेल है, राइट, और आ, उसके पास दूसरे सेल्स भी होंगे, बट ऑफ कोर्स है, ओके, सो इन सेल्स के बीच में हमारे पास इंटरसेलुलर स्पेसेस होती है। सो ये सब इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं। ओके, सो स्टूडेंट्स जो ये इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं सेल्स के बीच में, राइट, ये जरिया है। अगर आप मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक पैथोजन, you know, एक खतरनाक पैथोजन हमारी बॉडी में आता है, अफेक्ट करता है एक सेल को, राइट, तो ये क्या करेगा? ये सेल डैमेज हो जाएगा एक टाइम पर, लेकिन इसके सेल्स भी और फर्दर अफेक्ट होंगे। अब ये ज़रूरी है कि ये सेल इंफॉर्मेशन पास करे, हमारी बॉडी के और सेल्स को इंफॉर्मेशन पास हो। सो ये जो इंफॉर्मेशन जो पास होगी ये किसकी मदद से पास होगी? So this information will be passed by the certain certain substances जिनको हम प्रोटीन्स बोलते हैं। सो, ये प्रोटीन्स जो ये सेल रिलीज करेगा, ये प्रोटीन्स जाएंगे इसमें, ये सेल्स इंटरसेलुलर स्पेसेस में होते हुए सेल्स में पहुंचेंगे और ये इंफॉर्मेशन हमको मिलेगी। सो, हमने देखा स्टूडेंट कि जो सेल कम्युनिकेशन है वो सेल कम्युनिकेशन जो है वो किसकी मदद से होता है? वो होता है प्रोटीन्स की मदद से। और हमारी बॉडी में जो आपके कहने चाहिए हॉर्मोन्स हैं, जो आपकी बॉडी में एंजाइम्स हैं, वो सब भी ज़्यादातर most of them are made up of protein. So student, protein जो है एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्सटेंस हमारी बॉडी में है। ये प्रोटीन सेल कम्युनिकेशन में हेल्प करेगा और यही प्रोटीन हमारी बॉडी के मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को भी कंट्रोल करेगा। सो, बहुत ही इम्पॉर्टेंट सिग्निफिकेंट जो फीचर है स्टूडेंट वो क्या है? वो है about this protein. Just hold on please for a second. So student, ये जो प्रोटीन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट सब्सटेंस है हमारी बॉडी का। Almost about 90% to 98% of our dry weight जो है हमारी बॉडी का वो बनता है किससे? वो बनता है प्रोटीन से। ड्राई वेट की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। सो स्टूडेंट्स, आपको ध्यान में रखना है कि ये प्रोटीन जब हम कुछ खाते हैं, हम अपनी बॉडी में यू नो कार्बोहाइड्रेट्स लेते हैं, प्रोटीन्स लेते हैं और uh, जो है हम फैट्स लेते हैं और भी बहुत अदर सब्सटेंसेस लेते हैं, लेकिन तीन मेजर मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हम लेते हैं। और uh, कई लोग ऐसा मानते हैं, ठीक है, कि हम अगर प्रोटीन लेंगे तो हम अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं, हम अपनी बॉडी को बढ़ा सकते हैं। ऐसा पूरे हद तक के सही नहीं है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। Okay, why? Because every protein is different and every protein is unique. So you have to remember this point. Okay, you have to remember every protein is unique and different. हर एक प्रोटीन जो है वो यूनिक है, वो डिफरेंट है। ओके, और उस अब हर एक प्रोटीन का फंक्शन फर्क होता है, ठीक है। सो आप जो प्रोटीन बाहर से ले रहे हैं, ठीक है, वो protein might not be used by your body or maybe used by your body, that actually depends, okay, upon our metabolic activities. So एक चीज ध्यान दीजिएगा कि let me just write this thing, uh, with a different color. Not by consuming the proteins from outside can our body grows or, uh, builds or, uh, increase immunity There are various, you know, internal factors that play a very significant role in controlling all these things. Also under the control of how our body works in uh, internally, that is through metabolism. हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म कैसा है ये इस पर निर्भर करता है। It depends on genetics of our body, ना ही केवल इस पे है बल्कि हमारी बॉडी की Genetics पे डिपेंड करता है स्टूडेंट। सो ये जो पॉइंट है ये मेरे को इम्पॉर्टेंट लगा बताना और मैंने यहाँ पे आपको बताया। सो डोंट थिंक कि आप जो हैं you know प्रोटीन बाहर से लेंगे तो आप अपनी बॉडी को इम्यून कर सकते हैं डिजीज़ से, राइट, और ग्रो कर सकते हैं। इट्स इम्पॉर्टेंट कि प्रोटीन जो है हमारी बॉडी का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सिग्निफिकेंट है, हमारी बॉडी के जो ग्रोथ है स्टूडेंट्स उसमें हेल्प करता है, राइट। सो हमारी बॉडी के ग्रोथ में, रिपेयर में, हमारी बॉडी के जो सेल डिवीजन है उसमें, रिप्रोडक्शन में स्टूडेंट्स प्रोटीन का बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल है। सेल कम्युनिकेशन में प्रोटीन का बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल है। ओके, इम्यूनिटी में, let me just scroll this thing little up, immunity बढ़ाने में जो है प्रोटीन का बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो हम प्रोटीन को अगर हम कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है, आउटसाइड से, तो हम जो हैं अपनी इन चीज़ों को वर्कआउट कर सकते हैं, ठीक है। सो अगर आपकी Genetics अच्छी है then only in that case you can get help. अगर आपकी बॉडी के अंदर की Genetics अच्छी नहीं है, आपकी बॉडी का अंदर का मेटाबॉलिज्म अच्छा नहीं है, तो these things can not be done. Please to remember this important aspects. Now अब स्टूडेंट्स हम लोग बात करते हैं ये जो प्रोटीन है, ठीक है, ये आ कहाँ से रहा है, ठीक है। सो हमने बताया हमारी बॉडी में जो प्रोटीन है जो आ, हमारी बॉडी को ग्रो करेगा, रिपेयर करेगा, सेल डिवाइड करेगा, रिप्रोड्यूस करेगा, सेल कम्युनिकेट करेगा, इम्यूनिटी बढ़ाएगा, ये सब ज़्यादातर जो है हार्मोन्स और एंजाइम्स की मदद से होता है।
राइट। और ये हार्मोन्स और एंजाइम्स जो हैं ये प्रोटीन हैं, लेकिन ये प्रोटीन बाहर की प्रोटीन से खा करके नहीं मिल रहे हैं, ये बॉडी हमारी खुद की बॉडी जो है वो इस प्रोटीन को बना रही है। सो ये कैसे बनाती है, इसी को हम लोग बोलते हैं, इसी को हम लोग समझते हैं इन दिस Central Dogma या Information Pathway में।